हेलो दोस्तों तो आज फिर एक नया नोटिफिकेशन आया है जॉब के बारे में, ठीक है। ये क्या है जॉब का नाम? Patna high court law assistant L A exam, यानी कि ऑनलाइन फॉर्म 2022। अब इसकी पोस्ट डेट कब आई है? एक जून 2022 बारह बजकर पाँच मिनट पर, ठीक है। अब नीचे देखते हैं, शॉर्ट फॉर्म आप पढ़ लेना, ठीक है। और आप नीचे को आते हैं इसकी इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में और एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में मैं आगे बताऊंगा कि ये कौन अप्लाई कर सकता है, ठीक है। वीडियो में बने रहें। इम्पोर्टेंट डेट एप्लीकेशन बिगन एक छः दो हज़ार बाईस को, यानी कि दोस्तों एक छः दो हज़ार बाईस को इसकी शुरू हुआ है, एक छः दो हज़ार बाईस को। और लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन, यानी कि लास्ट डेट अप्लाई करने की क्या है तिथि, यानी कि डेट एक छः दो हज़ार बाईस को लास्ट डेट है। अब यहाँ देखें आप, आ, फीस पेमेंट की क्या है लास्ट डेट, तेईस छः दो हज़ार बाईस को। और शिफ्ट की क्या है लास्ट डेट, पच्चीस छः दो हज़ार बाईस को। और एग्ज़ाम डेट कब है नहीं पता, जब आएगा यहाँ पर दिख जाएगा। तो आप सिंपली सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे आएँ, जो अगर इस फॉर्म को भर रहे हैं और एग्ज़ाम डेट देखना है तो सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे आएँ और पहले ही आपको मिल जाएगा, ठीक है। यानी कि पहले ही आपको दिख जाएगा ये वाला नोटिफिकेशन। एग्ज़ाम डेट नहीं पता, ठीक है। आइए अभी देखते हैं एप्लीकेशन फ़ीस। एप्लीकेशन फ़ीस क्या है? General O B C W S ढाई सौ, एस सी एस टी ढाई सौ, ठीक है। Pay the examination fee through debit card, credit card, net banking, ठीक है। आइए नीचे देखते हैं अब। आ, अब इसके एज के बारे में देखेंगे। मिनिमम एज इसकी एटीन ईयर्स है और मैक्सिमम एज इसकी नहीं है इसमें एन ए, ठीक है। अब नीचे को देखें कि ये कितनी पोस्ट है टोटल। टोटल इसमें सोलह पोस्ट है, बहुत कम पोस्ट है, हाँ सोलह है। लॉ असिस्टेंट और क्या क्या चाहिए, सबसे मेन बात, सबसे मेन बात यह है कि bachelor master degree in law, जिन्होंने LLB कर रखा है, एल एल एम कर रखा है, तो वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और मोर डिटेल के लिए नोटिफिकेशन देखें, इसमें ये बता रखा है। हाँ, तो अब कैसे अप्लाई करना है, सबसे पहले कि इसमें बता रखा है पहले पॉइंट में कि एक छः दो हज़ार बाईस से लेकर इक्कीस छः दो हज़ार बाईस तक अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और इसका मतलब है, इसका मतलब है कि जो भरना चाहते हैं, यानी कि जो ही भरना चाहते हैं वो भरने से पहले नोटिफिकेशन देख लें, ठीक है। अब ये तीसरे पॉइंट पे देखते हैं क्या है तीसरा point. Kindly check and collect the all document, eligibility, ID proof, address detail, basic detail, यानी कि अपनी सारी जानकारी देख लें, आईडी प्रूफ देख लें और जो भी एड्रेस डिटेल है वो सारा कुछ देख लें, एक सेम होना चाहिए, ठीक है। अब ये नीचे देखते हैं, kindly ready scan document related to admission entrance form, photo, sign, ID proof, यानी कि इसके बारे में कह रहा है कि आईडी प्रूफ और सिग्नेचर ये सब स्कैन करके डालना होगा, ठीक है। और ये वाला इसका मतलब before submit the application form must check the preview and all column carefully, यानी कि इसका मतलब ये है कि अगर आपने सारा फॉर्म भर दिया, यानी सबमिट करने से पहले आप केयरफुली चेक कर लें, कोई भी स्पेलिंग गलत ना हो, कुछ भी ए, मतलब कोई इमेज सही से नहीं आ रही हो, वो सब आप चेक कर लें, ठीक है। अब लास्ट में take a print out of final submit, जब जब फाइनल हो जाए तो आप प्रिंट दे सकते हैं, ठीक है। ये इसकी जानकारी थी। अब नीचे देखते हैं कब, ये है आपका apply online form, click here apply online form, download notification, यहाँ से डाउनलोड नोटिफिकेशन कर सकते हैं और यहाँ इनकी वेबसाइट पर जा सकते हैं, Patna high court official website, ठीक है। तो ये जानकारी थी पटना हाई कोर्ट असिस्टेंट के लिए, ठीक है। I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। तो आप ऐसे नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।